Students, let's watch the story of Gulam Rasool.
जल्दी चलें, पहले ही लेट हो गए हैं।
अच्छा अच्छा, साथ चल रहा हूँ।
ये क्या किया गुलाम रसूल भाई?
इसने कहा था तेज भागते हुए आए, आराम से तवज्जो के साथ चलना चाहिए।
चले खैर है, चोट तो नहीं लगी।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अंदर आ जाए, हम स्कूल वाले प्रोजेक्ट के बारे में बात कर लें। जी तो फिर क्या सोचा कंपास बनाने के बारे में?
बहुत मुश्किल टास्क है ये तो, कैसे बनेगा मुझसे ये?
जी भाई, इसके लिए तो बहुत मेहनत चाहिए। मैं तो कुछ और ही सोच रहा हूँ।
देखें, हम मेहनत नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? एक बात याद रखें, कंपास बनाने के दौरान हमारी कोई भी नमाज नहीं छूटनी चाहिए, न ही स्कूल का दूसरा होमवर्क और घर के काम लेट हो, क्योंकि ये तो एक इजाफी चीज है।
हम्म, लेकिन उसैद भाई, कंपास के लिए क्या क्या चीजें चाहिए होंगी?
उसैद भाई, आप ऐसा करें, कंपास का सामान इस पे लिख के दे दें ताकि सब अपने बाबा से मंगवा लें।
मुझे दे, मैं लिखता हूँ।
आज ही सब सामान अपने बाबा से मंगवा लें।
जी जी जरूर, मेरा कंपास सबसे अच्छा होगा। जो मैं सोच रहा हूँ वो आप लोग सोच भी नहीं सकते।
और बच्चों, आपको पता है हम ये कंपास क्यों बना रहे हैं? इसलिए ताकि हम इससे डायरेक्शन मालूम कर सकें और बवक्त ज़रूरत कंपास की मदद से किबला यानी काबे की डायरेक्शन भी मालूम कर सकें, क्योंकि नमाज की छह शराइत हैं, उनमें से एक किबला रुख होना भी है, तो इसीलिए हम सब बना रहे हैं कंपास।
हम्म हम्म, हम्म, हम्म। मैं क्या करूं, ये तो बहुत मुश्किल काम है। हम्म।
बादशाह सुल्तान महमूद गजनवी ने एक चींटी से सबक सीखा था जो ऊपर चढ़ने के लिए बार बार कोशिश कर रही थी और नाकाम हो जाती थी, लेकिन वो कोशिश करती रही और ऊपर चढ़ ही गई।
मुझे मेहनत करना होगी। हम्म।
जी तो ये लगेगा यहाँ। नुमान भाई, ये सेल उठा कर दीजिएगा।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
आ जाए भाई, आ जाए, कंपास का एक्सपेरिमेंट करना है, जल्दी आ जाए।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम।
उसैद भाई, आप अपना कंपास दिखाएं।
वाह वेरी नाइस माशाअल्लाह।
अब फैजान भाई आप अपना कंपास दिखाएँ।
मेरा तो बहुत बुरा बना है ये देखें।
अच्छा तो है माशाअल्लाह। सबसे बड़ी बात कि आपने मेहनत तो की।
उसैद भाई ने तो सबसे अच्छा बनाया है।
मैंने Gulam Rasool भाई ने और नोमान भाई ने मिलकर बनाया है।
बबलू भाई आप अपना कंपास दिखाएँ।
अरे ये तो आपने मार्केट से खरीदा है, आपने खुद थोड़ी बनाया है।
जी ये तो खुद बनाना था।
मैंने सोचा इतनी मेहनत कौन करे, बाबा से ही मंगवा लेता हूँ।
बबलू भाई बड़ा आदमी बनने के लिए आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। मेहनत के बगैर आप बड़े आदमी नहीं बन सकते।
हम्म।
हमें इबादतों में, होमवर्क में और दीनी कामों में बहुत ज्यादा मेहनत करनी चाहिए और हमें कभी भी चीटिंग नहीं करनी चाहिए।
ओके।
अब मैं आपको बताता हूँ इस कंपास से डायरेक्शन मालूम करने का तरीका। देखें ये मकनतीसी सुई यानी मैग्नेटिक नीडल किस तरफ है, नॉर्थ यानी शुमाल की तरफ, और ये है साउथ यानी जुनूब, और ये है ईस्ट यानी मशरिक, और ये है वेस्ट यानी मगरिब। हमारे पाकिस्तान में वेस्ट की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी जाती है, तो जिस तरफ डब्ल्यू होगा तो समझे कि उसी तरफ काबा शरीफ है, तो उसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी है।
वाह।